उके अलो फ्रेंड किसे हो आप सब में विशी और आप देख रहे हैं Bound to Invest यूट्यूब चैनल इस वीडियो में हम देखेंगे कि आगे आने वाला जो वीक है उसमें कौन-कौन से स्टोक अमारे स्विंग टेडिंग के लिए होंगे और उसके पीछे का reason क्या है तो दोस्तो अभी तक आपने अमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए क्योंकि हम ऐसे वीडियो हरो जर दिन लेते आते हैं और जो बाजो में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए जिसको आपको अमारी notification सबसे पहले मिल जाए इस लिष्ट में जो अमारा पहला स्टोक है वो है L&T अभी L&T को मैंने क्यों लिया तो आप देख रहे हो एक सडन सी अफसाइड मिली और बाद में आपको एक Consolidate जैसा जोन दिख रहा है मतलब हम इसको ट्राइंगल भी बोल सकते है और फ्लेक भी बोल सकते है तो यह वनवर्स का चार्ट है इसमें मेरे को फ्लेक जैसी पेटरन बनती हुई दिख रही है इसलिए इसको मैं लेके जा रहा हूँ अगर यह अपर की लाइन का प्रोपर वो है United Spirit अभी इसको भी मैंने क्यों लिया तो सेम L&T जैसा ही कि आपको इसमें एक ट्राइंगल जैसा बनता हुआ दिख रहा है तो इसलिए मैंने इसको चूस गिया है तो सिंपल सी बात है अगर यह ट्राइंगल का प्रोपर ब्रेक आउट करके अपर निकल जाता है तब ह हम इसमें एंटर होंगे तो इसमें भी मेरा बुलिस व्यू ही है तो अगर यह इसको ब्रेक करके नीचे आ जाता है तो मैं इसमें एंटरी नहीं लूँगा लेकिन आपको इसा लगता है कि नहीं है इसका प्रोपर और वोल्यूम के साथ ब्रेक आउट है तो आप इसमें सेल साइड एंट्री ले सकते हो लेकिन आप अपनी एनालिसिस कीजिए आपको किस साइड एंट्री लेनी है या तो आप दोनों साइड एंट्री ले सकते हो या तो कोई एक साइड एंट्री ले सकते हो एक एनालिसिस होते है उसके उपर डिपेंड रही है उसके बाद का जो हमारा चर्ट करें मतलब किया करें ऊपर जा रहे नीचे जा रहे तो उपर देखो आपको यह रजीस्ट लायन होगा इधार एक बार रिजिस्टनस लिए गोर isn't right के पास निक्षे की साइड से आपको क्या है कि सपोट दो ही मिल सकते एक यह और एक यह सो हमने क्या है की नीचे से एक राइजिंग सपोट लाइन बना दिये सो यह क्या किया वन डे के टाइम फ्रेम पे इसने क्या किया कि ट्रेंगल बना दिया और इसको बोलते है Cal拜拜 के उपर इसने एसंडिंग क्राइंगल बना दिया है इसको में ले के आ कर आ रहा हूं तो इसका पृपर तरीके से ब्रेकाउट केपल रहीं और उसके बाद एन्डी ले सकते हैं तो आपको कोई analysis के ऊपर आपको plan बनाना पड़ता है तो देखिया आपको कौन सा सही लग रहा है आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं इसका proper breakout हो गया तो क्या है कि आप entry बना सकते हो अगर आपको क्या है कि mind में थोड़ा यह है कि नहीं यह proper entry नहीं है इसके बाद का जो हमारा आखरिष्टो के वो कौन सा है वो है UBL अभी UBL भी same आपको one day का यह chart है कितने time से आप देखी रहे हो कि इसमें तो एक channel ही बना दिये कितने time से क्या कर रहा था एक channel में उपर नीचे उपर नीचे हो रहा था लेकिन Friday इसने क्या इसका breakout कर दिया देखो कितने अच्छा volume आया है और कितने अच्छी यह candle है तो क्या कर सकते हो आप यह जो candle है उसके high के उपर buy कर सकते हो या तो क्या कीजिए wait कीजिए थोड़ा इसको अपर जाने दीजिए थोड़ा इसको नीचे आये pullback की तरह और यह line के आसपास से फिर से कोई अपर जाने का sign देता है तब आप इसमें entry ले सकते हो लेकिन ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि pullback यह देगा कभी कभी क्या होता है कि suddenly यह अप ही चला जाता है तो आप इसको देखिए अगर आपको सही लगता है तो इस candle के high के उपर अगर proper breakout हो जाता है तब entry ले सकते हो यह तो क्या कीजिए pullback का weight कीजिए जो भी करो उस पर आपकी analysis होनी चाहिए आपको पता होना चाहिए कहा में enter होने वाला हूँ आपको पता होना चाहिए क्या मेरा stop loss होगा और target तो आप क्या की उसको ride भी कर सकते हो या तो 1 jam 2 लेके निकल भी सकते हो तो in simple आपको पता होना चाहिए कहां आप enter हो रहे हो कहां आपका stop loss हो रहे हो और कहां आपके target है और मैं पहले ही बोल दे रहा हूँ किसी को आप blindly follow मत करो मैं इसा बोल रहा हो कि UBL यहां से buy कर लो तो आप Beit करनी होती है अगर वह आपको समझ में आता है तब आपको trade करना होता है अगर समझ में नहीं आता तो Quay trading नहीं करनी होते है तो in simple किसी को blindly follow नहीं करना है तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो तो प्लीज आरो like, comment and subscribe कर देना आप like, comment करोगे तभी तो में motivation भी लगा और यसे वीडियो आगे लेके आएंगे तो प्लीज आरो like, comment and subscribe कर देना चलिया मिलते अपने next वीडियो में कर दो